jharkhand के चाईबासा जिले के अति नक्सल प्रभावित टोंटो थाना क्षेत्र के जंगलों में नक्सलियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ हुई। नक्सलियों और सुरक्षा बल के बीच मुठभेड़ में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के दो जवानों को गोली लगी, जिसमें एक जवान शहीद हो गया और दूसरे जवान को इलाज के लिए रांची भेजा गया था। इस गोलीबारी में शहीद होने जवान को CM hemant soren ने श्रद्धांजलि दी। दरअसल मुख्यमंत्री hemant soren ने शुक्रवार को चाईबासा में नक्सलियों के साथ मुठभेड़ के दौरान अपनी जान गंवाने वाले सीआरपीएफ कांस्टेबल सुशांत कुमार खुंटिया को श्रद्धांजलि दी। बता दें कि नियमित सर्च ऑपरेशन में निकले सुरक्षा बल के जवानों पर नक्सलियों ने फायरिंग की थी। इसके बाद जवानों ने मोर्चा संभाला और जवाबी फायरिंग की। गौरतलब है कि टोंटो थाना क्षेत्र के जंगलों में सुरक्षा बल के जवानों द्वारा एक करोड़ के इनामी नक्सली मिहिर बेसरा दस्ते के खिलाफ सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। उसी दौरान यह मुठभेड़ हुई थी। गोलीबारी में घायल जवान सीआरपीएफ 60 बटालियन के थे। घायल जवानों की पहचान कांस्टेबल सुशांत और हवलदार मुन्ना के रूप में की गई। कांस्टेबल सुशांत को पैर में गोली लगी है, जबकि हवलदार मुन्ना को सीने में गोली लगी थी। मुठभेड़ में सीआरपीएफ कोबरा बटालियन और झारखंड पुलिस की ओर से झारखंड जगुआर की टीम शामिल थी। दोनों ओर से कई राउंड फायरिंग हुई। इसके बाद इनामी नक्सली मिसिर बेसरा अपने दस्ता के सदस्यों के साथ पीछे हट गया। सुरक्षा बलों ने मुठभेड़ के बाद पूरे इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी रखा है। पुलिस कप्तान आशुतोष शेखर ने इस मामले की पुष्टि की थी।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।